देखिए पूछ रहे हैं कि ऑनलाइन खतियान वैलिड है। ऑन देखिए ऑनलाइन खतियान में ये पूछ रहे हैं कि मेरा जमीन है पर सर्वे ऑफिस से जो है खतियान मांगता हूं तो बोलता है फटा हुआ। देखिए फटा हुआ अगर सारा रहता तो ऑनलाइन में डाटा आता कैसे, अब पहली बात है, तो इसलिए वो मेंशन तो रहता ही है, लेकिन आप समझ सकते हैं वो इग्नोर करने वाली बात हो गई कि इग्नोर किया जा रहा है और किस कारण से किया जाता है ये भी बात आप समझते ही हैं। बात रही ऑनलाइन खतियान की मान्यता की, तो मान्यता जो होता है बिल्कुल है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन जब मामला कोर्ट में होता है और उसी पे विवाद हो तो वहां से एक तरह से जो जो अभिलेखागार है वहां से निकला हुआ खतियान जो है जरूरी होता है, ताकि उस पे मोहर वगैरह लगा हुआ हो, है ना, वैलिड हो, सही हो, ओरिजिनल हो, है ना। तो इसीलिए बस और क्या, वो भी तो कॉपी ही रहता है, बट उस पर एक मोहर हो गया, साइन हो गया, तो ये जरूरी होता है, तो ये जरूरी होता है। उसके अलावा मान लेते हैं कि ऐसे ही अगर वो मोहर साइन नहीं है तो वो फोटो स्टेट टाइप है। तो इसलिए ऑनलाइन खतियान का ऐसा नहीं है कि वैल्यू नहीं है, बिल्कुल वैल्यू है, लेकिन फिलहाल जब मामला कोर्ट में चला जाता है तब वहां पे आप सिर्फ ऑनलाइन अगर आप देंगे तो वो उतना वैलिड नहीं होगा, आपको वो निकाला हुआ खतियान जो है वो देना ही होगा। तो यही पूरा जो है इसका तरीका होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ये पूछ रहे हैं एसडीओ कोर्ट में 144 करने का एप्लीकेशन देना होगा, सिंपल एक एप्लीकेशन देना होगा, या देखिए 100 मामला बताना होगा, सीधा सा बात है, मामला बताना होगा। मामला अगर लगेगा विवाद वाला है, ठीक है, और रोकथाम कम से आपने उसमें ये कर दिया कि उस पर कब्जा करने से रोक रोकथाम के लिए स्टे लगाया जाए, तो वही हो जाता है, उस पर 144 जो है कर दिया जाता है। तो ये चीज वहां दिया जाता है कि 144 ही करना है। आप इसके लिए कोई वकील को पकड़ लें, बहुत सारे वकील हैं, वो सारा आपको एक जो है प्रोसेस बता देंगे, कुछ कॉस्ट लेंगे, उनका भी अपना काम है, लेकिन वो एक बेहतर आप तरीके से बता देंगे, बेहतर तरीके से उनका लिखा हुआ होगा, ताकि वो स्पष्ट रूप से वो समझ पाएंगे और उस हिसाब से कार्रवाई कर पाएंगे। आगे भी अगर मान लेते हैं कि एक सौ चौवालीस लगा दिया गया, प्रक्रिया चल रहा है, तो वकील का जरूरत तो आपको पड़ ही जाएगा, इसलिए पहले आप वैसा एक वकील जो है रख सकते हैं ये सब मामले के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये पूछ रहे हैं सर ओल्ड खतियान है मेरा और मुझे कुछ पता नहीं है, उसका कोई जमाबंदी नंबर है या नहीं, अगर उसका जमाबंदी कराना हो तो कैसे करें। ओल्ड खतियान का जमाबंदी आप नहीं करा सकते हैं, जो भी होगा अभी फिलहाल नया के साथ होगा। ओल्ड के साथ अगर नया में कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो गया है उसका सुधार आप करवा सकते हैं। रही बात ओल्ड खतियान की जमाबंदी देखने का, तो वो आप जो आपका मतलब पुराने समय में जो आपका कार्यालय होगा, ठीक है, जो आपका अंचल कार्यालय होगा, जहाँ पे जो है पूरा एक तरह से कचहरी होगा, जहाँ पे सारा काम होता होगा, जहाँ कर्मचारी बैठते होंगे, तो वो उस समय पहले वाले, कुछ हो सकता है कुछ नया बना होगा, नया जगह बना होगा, तो पहले पुराने समय में जहाँ होगा वहां से जाके आप अपना पुराना दस्तावेज रिकॉर्ड देखने के लिए मांगेंगे, अगर वो दिखाएंगे तो वहां से आप वो जमाबंदी पुराना वाला देख सकते हैं, है ना, उसको नोट कर सकते हैं। अगला सवाल है, ये पूछना सर मैंने एक केवाला जमीन खरीदा है और जिसमें दो खाता और दो खेसरा का जमीन है और दोनों अलग अलग थाना नंबर में पड़ता है, और जो है वो ने मुंशी ने गलती से थाना नंबर दोनों जमीन का उल्टा लिख दिया केवाला में, और मैंने उस केवाला मैंने उस केवाला का रजिस्ट्री करवा लिया, अब वो जमीन का दाखिल खारिज नहीं हो रहा है और जो है यहाँ पे कर्मचारी कह रहा है कि दोबारा जमीन रजिस्ट्री करवाना पड़ेगा, प्लीज कोई दूसरा रास्ता बताइए, नहीं तो दोबारा रजिस्ट्री करवाने में ज्यादा खर्चा पड़ेगा। आप उस केवाला को लेकर जो है, और सबसे बड़ी बात है कि जो जिन्होंने लिखा है वो अगर आपके फेवर में है, ठीक है, है ना, तो उसमें उस केवाला को लेकर डीसीएलआर में फाइल कर दीजिए, ठीक है, और उसमें उसमें नोटिस जाएगा तो उसके बाद वो सपोर्ट करेंगे जिन्होंने उस जमीन को लिखा है, तो फिर अगर जो है सुधार का प्रक्रिया जो है आपका वहां से ये संभव है, हो जाएगा। तो ये यहाँ से आप इसको कर सकते हैं, है ना। भूमि सुधार विभाग आप अपने जाएंगे अनुमंडल कार्यालय में, तो वहां पे जो है अनुमंडल में आप जाते हैं, रजिस्ट्री भी कराते हैं, और वहां पे पे जो है आपको मिलेंगे भूमि सुधार विभाग डीसीएलआर, तो वहां पे सुधार का ही काम होता है, जो भी प्रक्रिया में है उसका सुधार का काम है। तो सुधार के लिए आप ये प्रक्रिया जो है वहां पे आप कर सकते हैं, तो वो सुधार आपका जो है वहां से संभव है, वो हो जाएगा, है ना। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ये पूछ रहा है सर मैंने एक केवाला जमीन खरीदा है जिसमें दो खाता और खेसरा है, जमीन दोनों अलग अलग थाना नंबर, अभी शायद आप ही का था इसमें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये पूछ रहे हैं कि सर मैं जो है महाराष्ट्र से हूं, पंचायत में बंटवारा स्टाम्प पेपर आठ लोगों का साइन के साथ है, सरपंच ने बंटवारा की, आ, किया था, सबका खेसरा अलग है, सर्वे पर सर्वे में नाम अलग नहीं हुए बंटवारा के हिसाब से, है ना, तो खेती कर रहे हैं, पच्चीस साल से हूं, मेरे खेत पर जो है कब्जा करने की कोशिश करती है, आप जो है आर आर भी हूं और मैं दाखिल खारिज नहीं है। हम समझ गए, आपका जो भी होगा पुराना से होगा और नया सर्वे हो गया, पुराना बंटवारा का कोई इंफॉर्मेशन चढ़ा नहीं, अलग अलग हुआ नहीं, पुराने के हिसाब से जमीन का सर्वे हो गया, है ना, सर्वे में नाम अलग नहीं हुए। आप क्या कीजिए, पुराना बंटवारा का जो आपके पास कागज है उसके हिसाब से, है ना, सर्वे हो गया, आप पीएस फाइल कर दीजिए पार्टीशन सूट। नया सर्वे के जो है हिसाब से पार्टीशन सूट करेंगे और पुराना में बंटवारा होने की पुष्टि करेंगे, है ना। तो ये आप जो प्रक्रिया होगा यहाँ पे उस हिसाब से यहाँ पे आपका ये चीज जो है हो जाएगा और कोई दिक्कत नहीं होगा। जो जमीन है उस पर पूरा दखल फिलहाल बनाए रखिए और उसके उसमें देरी ना करें, सिविल कोर्ट से जो है आप ये याचिका जरूर जिसमें दायर करें। अगला सवाल है कि मेरा खतियान परबाबा के नाम से है और है और उनमें नाम के साथ जो है वगैरह वगैरह जुड़ा है, है ना। ये सभी भाई में छोटे थे, सबके नाम अलग अलग खतियान बना हुआ है। केवाला इनके खतियान केवाला इनके खतियान में नाम के साथ वगैरह वगैरह जुड़ा हुआ है। क्या इसमें और भाई का हिस्सा बिना नाम के बन जाएगा? देखिए वगैरह वगैरह अगर जुड़ा हुआ है और ऐसा वो मामला अगर कानून में जाएगा तो बिल्कुल बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा, ठीक है। कि वगैरह वगैरह का मतलब अंश है, है ना। और वो मामला अगर कोर्ट में उठाया जाएगा तो वकील इस चीजों की पुष्टि करेगा कि अगर वगैरह वगैरह जो है वो है कौन, तो वो सीधी सी बात है कि वो भाई ही होगा, कोई दूसरा तो होगा नहीं। इसलिए आ, ये चांसेस है कि उसका वहां पे हिस्सा जो है केवाला में भी बन जाएगा। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं कि जो यहाँ पे कानूनी कार्रवाई है कर जो है पुलिस में जो है डेड डेड है ना, मैं डेड नहीं करती जब कि एसडीएम ने है ना कार्रवाई में जमीन जोतने का अधिकार मिल चुका है, पर जब हम जमीन नहीं जोत पा रहे हैं, है ना। देखिए, और वो जान मारने की धमकी देता है। तो मामला को एसडीएम का जो आपको मिला ना, देखिए एसडीएम के पास गए और अगर ऐसा मामला आपका है तो आप कोर्ट में चले जाइए। कोर्ट के द्वारा जो है मतलब ठीक है, आप एसडीएम से या तो प्रशासनिक आदेश दिलवाइए, या अगर वहां से नहीं मिलता है तो आप उस डिग्री को लेकर सिविल में जा सकते हैं, सिविल में केस फाइल कीजिए। और केस फाइल करने के बाद उसमें यह भी मेंशन कीजिए कि ऐसा ऐसा धमकी दिया जा रहा है। देखिए मामला कोई किसी को बोल देना भी आज के युग में बहुत बड़ा अपराध है, ये भी आप समझ सकते हैं। किसी को धमकी देना ना बहुत बड़ा अपराध है। अगर उसका अब डिजिटल जमाना है, डिजिटल जमाना में अगर कोई चीज रिकॉर्ड हो जाता है तो बहुत बड़ी तो बहुत बड़ी मुसीबत आ जाती है। तो आज के जमाने में कब क्या किसको कैसे बोलना है बहुत सोच के बोलना पड़ता है। तो इसीलिए आपको क्या करना है वो बात समझना यहाँ पे है कि आपका जो मामला है यहाँ पे आप उसको कोर्ट में ले जाइए और कोर्ट के बाद आपको कोर्ट से सपोर्ट मिलेगा। कोर्ट में जब जाएंगे आपको तो कोर्ट से आपको सपोर्ट मिलेगा और सपोर्ट ये मिलेगा कि जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनको आदेश के लिए वहां पे आप जो है करेंगे, उनको आदेश दिया जाए। या मामला अगर फिर से जो है वही वहां से डिग्री लेना है तो फिर से वो जो है सारा प्रक्रिया होगा, नोटिस जाएगा और आपको जो है डिग्री के हिसाब से फिर आप आदेश वहां से मिलेगा और वो फिर आप आसानी से आप कब्जा कर पाएंगे।
देखें अगला जो है कि हमारे दादाजी उन्नीस सौ बावन साल में एक रुपये स्टाम्प पेपर साठ रुपये दो और खरीद सबसे उस पर जो है और गोठा है कब्जा, सब ग्राम पंचायत टैक्स भरते हैं। जमीन मालिक को कोई है ना पुरुष नहीं होने के कारण गांव के कई लोगों फर्जी सेल करके है ना फसल कर जो है सेल डीड करवाया। तभी उन्होंने उन्नीस सौ इक्यासी में आज तक भी टोका नहीं और आज वो जो है यहाँ पे लोग तकलीफ देने लगे। हमने कोर्ट में मालिकाना हक के लिए केस दर्ज किया और पहले मालिकाने जो है यहाँ पे भी पार्टीशन के लिए दर्ज किया, लड़की ने भी पार्टीशन के लिए दर्ज किया, तो वो दो जो है जमीन हमारे नाम से हो जाएगी, आप राय दीजिए। देखिए सबसे पहले अगर आपका स्टाम्प पे है और लंबे समय से आपका उसका कुछ कुछ भी आपका एक फिक्स दस्तावेज है, है ना। अब रही बात वर्तमान में क्या होता है कि वर्तमान में अगर उसी लड़की के द्वारा अगर लगान शुल्क जमा कर दिया जा रहा जमा कर दिया जा रहा होगा, आप लगान शुल्क जमा नहीं कर रहे होंगे तो उस लड़की का इजीली मालिकाना हक हो जाएगा, फिर वो आप आपसे जमीन चली जाएगी। तो आप बेहतर है कि अगर आप जो जमीन दखल में रखे, क्या आप उसका लगान शुल्क पे करते आए हैं, है ना, दखल में रखें, और उसके अलावा जो भी आपके साथ प्रूफ है वो भी पेश करेंगे। तो यहाँ पे उस केस में अगर आप लगान शुल्क जमा कर रहे होंगे तो आप उसके अलावा जो यहाँ पे आपका वो कागज वो वैलिड होगा, तो 90% चांस है कि आपकी जमीन नहीं जाएगी इतने साल बाद, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, पूछ रहे हैं सर पिता मर चुका है और बेटी साइन कर दी दिया है, है ना, और जमीन बिका नहीं, बंटवारा लेना है, अब फ्री कैसे कराएं। देखिए यहाँ पे जब यहाँ पे आपको बंटवारा है तो आप जो है इसके लिए आप डायरेक्ट जो है जाए सीओ से मिलिए, है ना, कार्यालय में जाए सीओ से, कार्यालय में जाए सीओ से मिलिए, अगर सपोर्ट कर दी है, साइन कर दी है तो वहां से शुद्धि पत्र लेंगे, बंटवारा का एक दस्तावेज तैयार कर लेंगे और शुद्धि पत्र सीओ के द्वारा जो है वो वेरीफाई किया जाएगा हर चीज। शुद्धि पत्र देने के बाद आप कर्मचारी के द्वारा जमीन का रसीद कटा सकते हैं। अगर आपका भी ऐसा कुछ सवाल है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे वीडियो के माध्यम से आपके सवाल का जवाब देने का प्रयास करेंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।